हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल पर। आज फिर मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत सारे कुछ ऐसे tips and tricks जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा यूज़ में आएंगे। तो वीडियो को आपको पूरा ज़रूर देखना है, कोई भी टिप आपके लिए यूज़फुल हो सकता है। टिप अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर टिप्स शुरू करते हैं। मेरी सबसे पहली टिप चने को लेकर है, फिर चाहे वो सफ़ेद चने हो या फिर काले चने हो। जब कभी भी आपको चने की सब्ज़ी बनानी हो, अगर आपको जो है ध्यान भूल जाए इनको भिगोने का रात को, तो आप किस तरह से इनको तुरंत ही गला सकते हैं ताकि आपके जो चने हैं वो एक डेढ़ घंटे में ही गलकर अच्छे से तैयार हो जाए, ताकि आप इसका आसानी से सब्ज़ी बना सकें। तो इसके लिए आपको यूज़ करना है इस तरह से गर्म पानी का थर्मस। इसमें आपको सारे चने डाल देने हैं जितने भी आपको चने भिगोने हैं। उसके बाद में इसमें आपको गर्म पानी डाल देना है। गर्म पानी डालने के बाद में इसका आपको ढक्कन लगा देना है। फिर आप देखेंगे कि आपके जो चने हैं दो घंटे में ही जो है गल कर तैयार हो जाएंगे, डेढ़ घंटे में ही गल जाएंगे। अगर आप इसको ज़्यादा जल्दी गलाना चाहते हैं तो आप इसमें एक चम्मच नमक डाल दीजिए। चने जो है बहुत ही ईजिली झटपट गल कर तैयार हो जाएंगे, जिससे कि ईजिली आप अपनी सब्ज़ी बना सकते हैं। आई होप कि टिप आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट यूज़फुल टिप की ओर। मेरी अगली जो टिप है वो इस तरह से प्लास्टिक की पड़ी हुई कोल्ड ड्रिंक की बोतल्स को लेकर है। तो इसके लिए यूज़फुल टिप बताने जा रही हूँ किस तरह से आप इसका यूज़ कर सकती हैं। तो इसके लिए हमें जो है चाकू गर्म कर लेना है और जो ऊपर का पार्ट है बोतल का, ये हमें इसको जो है कट कर लेना है। तो यहाँ पर ऊपर के पार्ट को कट करने के बाद में हमें इसके ढक्कन को हटा देना है और इसका जो है मैं आपको यूज़ बताऊंगी जो कि आपके काफ़ी ज़्यादा यूज़ में आएगा। जब भी हम इमाम दस्ते में कोई भी चीज़ कूटते हैं तो वो उछल करना बाहर आ जाती है। तो आप इस तरह से बोतल को लगा लीजिए ऊपर से और उसके बाद में आप जो है इमाम दस्ते में कोई भी चीज़ कूटेंगे तो वो उछल कर बाहर नहीं आएगी। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट यूज़फुल टिप की ओर। मेरी अगली जो टिप है वो इस तरह से पुरानी छोटी हुई फटी पुरानी शर्ट्स को लेकर है। आप इसके कफ का किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप है, तो इसको भी आपको पूरा ज़रूर देखना है। हमें क्या करना है, ये जो शर्ट का कफ है ना, इसको हमें कट करना है, तो इसी का हम जो है यूज़ करेंगे। तो इस तरह से आपको कैंची से इसको कट कर लेना है। उसके बाद में जब भी हम अपने घर में झाड़ू लगाते हैं, नया झाड़ू लाते हैं, तो आपने देखा होगा नए झाड़ू पर ना कुछ इस तरह से तार लगी होती है। अगर हम इस तार को हटा देते हैं तो हमारा झाड़ू जो है वो ढीला हो जाता है और अगर हम इसको लगे रहने देते हैं तो हमारे हाथ में ये तार जो है लगती रहती है। तो आप इस सिचुएशन में इस तरह से पुरानी शर्ट के कफ का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से कफ को आपको जो है झाड़ू पर चढ़ा देना है और उसके बाद में बटन को आपको इस तरह से बंद कर देना है। उसके बाद में ये तार जो है आपको निकालने की कोई भी ज़रूरत नहीं है और तार आपके हाथ में बिल्कुल भी नहीं लगेगी।
आप बेझिझक जो है ईज़िली अपना झाड़ू लगा सकती हैं। तो आई होप के टिप आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन और न्यू न्यू टिप्स आप तक यूँ ही पहुँचती रहें। तो चलते हैं नेक्स्ट यूज़फुल टिप की ओर।
मेरी अगली टिप इस तरह से खाली हुई बिंदी के पत्तों को लेकर है, जिसको कि हम ऐसे ही फेंक देते हैं। जब हम बिंदी अपनी यूज़ कर लेते हैं तो इससे रिलेटेड भी यूज़फुल टिप बताने जा रही हूँ किस तरह से आप इनका यूज़ कर सकती हैं। आप इनको बिल्कुल भी मत फेंकिए, तो आप इनका यूज़ कर सकते हैं। जैसे जो भी घर में आधार कार्ड वगैरह, जैसे काफ़ी सारे वोटर आईडी कार्ड जो होती है, इनको इस तरह से ऑर्गेनाइज कर कर संभाल कर रखने के लिए आप बिंदी के पत्ते का यूज़ कर सकते हैं। इससे जो है ये इधर उधर बिखरते भी नहीं है और इसलिए आप सारे जो है एक ही जगह इकट्ठे कर कर रख सकते हैं। इसलिए अपने पर्स में भी या फिर आप इसको अलमीरा में भी इस तरह से रख सकते हैं। तो मेरा अगला जो टिप है वो इस तरह से पॉलीथीन को लेकर है। किसी भी पॉलीथीन की अगर जो गांठ लगाती है वो टाइट हो जाई है तो आप इसको किस तरह से खोल सकते हैं। तो ईज़िली खोलने के लिए यूज़फुल टिप बताने जा रही हूँ। आपको क्या करना है कि पॉलीथीन की जो साइड्स है इनको हमें इस तरह से टाइटली फोल्ड करते जाना है। बस इसको मोड़ते जाना है, जितना ज़्यादा हो सके इसको जो है टाइट कर दीजिए और दूसरी साइड से भी दूसरे को भी जो है हमें इस तरह से टाइट कर देना है। तो यहाँ पर दोनों साइड से मैंने इसको काफ़ी ज़्यादा टाइटली कर दिया, जिससे कि ये जो है एकदम पतली सी रस्सी की तरह बन जाएगी। और उसके बाद में इसको आप इस तरह से पीछे की साइड से कर दीजिए तो इस तरह से ये देखिए ईज़िली जो है बाहर की तरफ निकलने लगी है। और उसके बाद में ईज़िली आप इस तरह से पॉलीथीन को खोल सकती हैं, चाहे कितनी भी टाइटली गांठ हो उसको आप ईज़िली खोल सकती हैं। तो इस तरह से आप पॉलीथीन को खोलने के लिए ये वाले टिप का ज़रूर यूज़ कीजिएगा। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट यूज़फुल टिप की ओर। मेरी अगली जो टिप है वो इस तरह से साबुन को लेकर है। जब भी हम
को बर्तन धोने के लिए यूज़ करते हैं तो स्क्रबर को जो है हम साबुन के ऊपर ही रख देते हैं। इसके स्क्रबर गीला रहता है तो आप इस सिचुएशन में क्या कर सकते हैं ताकि आपका स्क्रबर बिल्कुल भी गीला ना रहे। जब ये गीला हो जाता है तो ये बहुत ही जल्दी ना ख़राब हो जाता है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, एक सुई में धागा डाल लेना है। जब भी आप नया स्क्रबर लाएँ और तुरंत ही आप इसमें इस तरह से सुई में धागा डालकर इसको जो है हमें इस तरह से बांध देना है और दो यहाँ पर आपको नट लगा देनी है। जो एक्स्ट्रा धागा है उसको हमें कट कर देना है। तो इस तरह से धागे को हमें स्क्रबर में बांध देना है। फिर चाहे वो स्टील का स्क्रबर हो, चाहे किसी भी चीज़ का स्क्रबर हो, तो आप इस तरह से किसी भी तरह के स्क्रबर पर इस तरह से आपको धागा बांध देना है। उसके बाद में आप इसको जो है अपने किचन के वाटर टैप पर इसको हैंग कर सकते हैं, जिससे कि इसका पानी जो है वो नीचे की तरफ सिंक में निचुड़ता रहेगा और आपका स्क्रबर बिल्कुल ड्राई रहेगा, बिल्कुल भी गीला नहीं होगा। और कहीं भी आप इसको इस तरह से हैंग कर सकते हैं। बर्तन वॉश करने के बाद में आपको इसको जो है बॉक्स में रखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो कैसी लगी आज की टिप्स कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, कौन सी टिप अच्छी लगी ये भी बताएं।
वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय बाय गाइज, मिलते हैं न्यू useful tips के साथ।